आज की कहानी सुनने के बाद कर्मों के बारे में आपकी सोच, आपकी द्रिष्टी एकदम स्पष्ट हो जाएगी पुराने समय की बात है किसी गाउं में शामू और राधिशाम नाम के दो भाई रहते थे पूरा गाउं जानता था कि वो कहने को भाई थे लेकिन भाई जैसा प्रेम उन दोनों में नहीं था शामू बड़ा था और राधिशाम से वो बहुत तेज और चालाग था उसने राधिशाम के हिस्से में आने वाली खेती बाड़ी की जमीन भी खुद हडब ली थी इसलिए राधिशाम के परिवार को बड़े ही कष्ट के दिन जेलने पड़ रहे थे राधिशाम की पतनी अक्सर बिमार रहा करती थी और उसके पास उसके इलाज तक के पैसे नहीं थे लेकिन अपने भाई से विपरीत, राधिशाम बड़े ही शीतल सौभाव का इंसान था, वो कभी किसी के साथ बुरा नहीं करता था, लेकिन उसके मन में अकसर ये सवाल उठा करता था, कि मैं किसी का बुरा नहीं करता, किसी के बारे में बुरा सोचता तक नहीं हूँ, तो मेर मेरे साथ ऐसा क्यों होता है क्यों मेरी पतनी हमेशा बीमार रहती है क्यों मेरे पास इतना भी धन नहीं है कि मैं अपना जीवन अच्छे से चला सकूं क्यों मुझे मेरे कर्मों का फल नहीं मिलता है और मेरा भाई इतना धूर्त है इतना चालाक है और वो हमेशा मजे में रहत उसी गाऊं से कुछ दूर एक सण्यासी अपनी कुटिया बनाकर रहा करता था जब भी वो सण्यासी गाऊं में भिक्षा मांगने के लिए आता तो सबसे एक ही बात कहता, कि जो तुने किया, वो तेरे हिस्से और जो मैंने किया, वो मेरे हिस्से रादेश्याम इस बात का अर्थ कभी समझ नहीं पाया एक दिन जब वो गहरी चिंता में डूबा हुआ था तो उसके कानों में यही शब्द पड़े कि जो तुने किया वो तेरे हिससे और जो मैंने किया वो मेरे हिससे जैसे ही ये शब्द रादिशाम के कानों में पड़े, वो गुस्से से तिल मिला उठा, उसने गुस्से में उस सन्यासी से कहा कि महत्मन, आप हमेशा ही की बात का रट लगाते रहते हैं, जिसका कोई मतलब नहीं है, अगर आपके बात सत्य होती, तो मैं जीवन में अच्छे क होने चाहिए थे, अच्छा ही फल प्राप्त होना चाहिए था, लेकिन मुझे कुछ भी अच्छा फल प्राप्त नहीं हुआ, मेरी पत्नी हमेशा बीमार रहती है, खाने तक के पैसे नहीं होते हमारे पास, सन्यासी ने बड़े ही शान्सोर में कहा, कि ऐसा प्रतीत होता है परिस्थितियों से तुम हार मान चुके हो, कठिन परिस्थितियों ने तुम्हारी सोच पर गहरा असर डाला है, बुरे समय ने तुम्हारी सोच भी बदल कर रख दी है, तुम्हें काम करना, आज सन्ध्या समय कुछ फल लेकर मेरे आस्रम में आना, फिर मैं तुम्हारे सार के जवाब दूगा और ये कहकर वो सन्यासी अपना बिक्षा पात्र लेकर अगले घर की तरफ निकल जाता है संध्या समय रादेश्याम ने कुछ फल खरीदे और गाउं से दूर उस सन्यासी की कुटिया की तरफ निकल पड़ा जैसे जैसे वो रास्ते पर आगे बढ़ रहा उसे अथा शान्ती का अनूभव हो रहा था क्योंकि रास्ता गाउं से दूर था इसलिए उसमें कोई हलचल नहीं थी बस रास्ते में जगह जगह कुछ लंगूर और बंदर दिखाई दे रहे थे रादेश्याम के मन में आया कि वो कुछ फल उन बंदरों और उन लंगूरो तक पहुचा जैसे ही रादेश्याम उस खुटियां में पहुचा वैसे ही सन्यासी बोल पड़ा अगर मन में था तो ये फल खिला क्यों नहीं दिये बंदरों को ये सुनकर रादेश्याम आस्चेरी चकित रह गया सन्यासी को कैसे पता चला कि उसके मन में बंदरों को फल ख खिलाना चाहता था। सन्यासी ने बड़े ही शांत सोर में कहा कि जरूरी ये नहीं है कि मुझे कैसे पता चला। हम तो सन्यासी हैं। सब के मन की बात पढ़ लेते हैं। जरूरी ये बात समझना है कि जिस तरह एक बचड़ा हजारों गायों के बीच अपनी मा को ढूंड लेत है। उसी प्रकार कर्म अपनी करता को ढूंड ही लेता है। ये कर्म मेरे हाथों ही होना लिखा था। और ये कहकर सन्यासी ने उसके हाथ से फल लिए और बंदरों को खिलाना सुरू कर दिये। रादेशाम इस बात का मतलब समझ नहीं पाया। इसलिए उसने उस सन्यासी से सवाल किया कि महत्मन मैं आपकी बात का आश्य समझ नहीं पाया कि रफ्य करके मुझ अग्यानी को इसका मतलब समझाने की अनुकमपा करें। सन्यासी ने बड़े शांत स्वर में कहना सुरू कि बंते मनुश्य को हमेशा यहीं लगता है कि वहीं करने वाला है वहीं करता है और वही कर्म करेगा। लेकिन समझने की बात ये होती है कि कर्म आपका खुद चुनाऊ करता है। आप कर्म का चुनाऊ नहीं करते। अगर आप किसी कर्म को करने के योग्य हैं, तो हजारों लोगों के बीच में से कर्म आपको अपने आप ढूंड कर निकाल लेगा। इसल जिन कर्मों की आविश्यक्ता होती है। पहले उन छोटे-छोटे कर्मों को करना शुरू करो। और जब तुम योग्या बन जाओगे तो बड़ा कर्म या कहें कि मुख्य कर्म या फिर जिस कर्म के लिए तुम बने हुए हो वो कर्म तुमारे पास खुद चल कर आएगा। उधारन के लिए तुम इन बंदरों को देखो। इन बंदरों ने छोटे-छोटे कर्म करके पेड़ों पर चड़ना सीखा, गुलाटियां लगाना सीखा और इसी प्रकार छोटे-छोटे कर्म करते हुए ये मुझ तक पहुँच गए। और मुझ तक पहुँचने के बाद इनके पास इनका खाना खुद ही पहुँच गया। इसलिए अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में छोटे-छोटे कर्म करते हुए अपने आपको योग्य बनाते जाओ और जब तुम योग्य बन जाओगे तो अपने आप बड़ा लक्षे तुम्हे प्राप्त हो जाएगा। सन्यासी ने अगला कथन कहना शुरू किया जो की बहुत ही जरूरी था ध्यान लगा कर सुनना। अगर तुम योग्य बनने के लिए कर्म नहीं करोगे तो दूसरे लोगों के कर्म भी तुम्हे प्रभावित करने लगेंगे। उधारन के लिए तुम्हारी पत्नी कई दिनों स तुम्हारे कर्म तो अच्छे हैं लेकिन क्या पता तुम्हारी पत्नी के कर्म अतीत में अच्छे ना रहे हो जिसकी वज़े से वो बीमार हो गई हो और तुम्हारी पत्नी के कर्मों की वज़े से तुम्हे भी दुख जेलना पड़ रहा है। और इसी प्रकार बहुत से अपने बच्चों की वज़े से, अपने परिवार की वज़े से, इन सब की वज़े से खुद दुख जहल रहे होते हैं। लेकिन जरा सोचो, अगर तुम योग्य होते, तो तुम अपनी पतनी का खुद इलाज करवा पाते, उसकी बीमारी दूर करवा पाते। और क्या पता, अगर तुम योग्य होते, तो तुमारा किसी दूसरी स्त्री के साथ विवा हुआ होता, जो स्वस्थ होती। लेकिन तुम योग्य नहीं थे, इसलिए तुम अपनी पतनी की वज़े से खुद दुख जेल रहे हो। अगर तुम योग्य बन जाओगे, तो दूसरे लोगों क कर्म तुमें प्रभावित नहीं कर पाएंगे। सन्यासी ने राधिश्याम को चेतावनी देते हुए कहा, कि याद रखना राधिश्याम, आपको वो नहीं मिलता जो आप चाहते हो, बल्कि वो मिलता है जिसके आप योग्य हो, इसलिए अपनी योग्यता को बढ़ाने पर क करो, उसके लिए कर्म करो, कर्म का फल पाने के लिए कभी कर्म मत करो। राधिश्याम ने सन्यासी से हाथ जोड़कर एक सवाल पूछा, कि महात्मन मुझे ये बताने की अनुकमपा करें, कि मैं अपनी योग्यता किस प्रकार बढ़ा सकता हूँ, ताकि मेरा मुख्य कर्म वो खुद ढूण सके। सन्यासी ने बड़े ही शांत स्वार में कहना शुरू किया कि बंते इसके लिए बड़े ही सरल सरल उपाय होते हैं। सबसे पहला उपाय है कर्म करके भूलते जाओ, तुम जो भी कर्म कर रहे हो, अपने योग्या बनने के लिए उस कर्म को करने के ब रहे होगे अक्सर मनुष्य की पीडा का ये एक बहुत बड़ा कारण होता है वो सोचता है कि मैं कर्म तो अच्छे कर रहा हूं लेकिन मुझे फल प्राप्त नहीं हो रहे और यही पीडा उसके मन को ठेश पहुचाती रहती है उसको अपने लक्षे से भटकाती रहती है किसी क करने के बाद अपना आकलन जरूर करें लेकिन फल की चिंता ना करें राधिशाम ने सन्यासी से सवाल किया कि महत्मन हम अपना आकलन कैसे कर सकते हैं सन्यासी ने उत्तर दिया कि बंते जब भी तुम कोई काम पूरा करते हो तो काम पूरा करने के बाद खुद से ये सवाल प पाओगे कि तुम कितने ध्यान के साथ उस काम को कर रहे थे और जितने ध्यान से तुम किसी कर्म को करोगे उतनी ही तुमारी योग्यता बढ़ती जाएगी और अगर तुम यूही बस पूरा करने के लिए किसी कर्म को करते रहोगे तो उस कर्म से तुम कभी भी योग्य नहीं बन पाओगे वो कर्म तो पूरा हो जाएगा लेकिन उसका फल तुम्हें प्राप्त नहीं होगा इसलिए अपना आंकलन इस प्रकार करो कि तुम्हारा ध्यान वहाँ पर टिका हुआ था या नहीं था या तुम्हारे विचार तुम्हें कहीं बढ़का ले गए थे और कोशिश करो कि तुम्हारे विचार अगली बार जब तुम ये कर्म करो तो उसी कर्म पर टिके रहें इधर उधर दूसरी बातों में भटके ना राधे शाम ने इस पर एक सवाल पूछा कि महात मन जब भी हम कोई कर्म करते हैं तो हमारा मन विचारों से ग्रस्थ हो जाता है वो तरह तरह की बातें सोचने लगता है तो हम किस तरह अपने मन को एक ही कर्म पर टिका कर रख सकते हैं इसके लिए कोई उपाय बताएं सन्यासी ने इसका उत्तर देते हुए कहना शुरू किया कि बंते जब भी तुम किसी कर्म को करते समय अपना पूरा भाव उसमें डाल देते हो तो तुम्हारे विचार उसी कर्म पर केंदरित रह सकते हैं पूरे निष्ठा प्रेम और सदभाव के साथ किया गया कर्म तुम्हारे विचारों को इधर उधर नहीं बटकने देता विचार तभी तुम्हें दूसरी दिशाओं में बहा कर ले जा पभाविक रूप से तुम पूरी तरह उस कर्म में सम्मलित हो जाते हो और तुम्हारा मन और मस्तिश्क एक ही जगह पर टिका रहता है। सन्यासी ने अपनी बात खत्म करते हुए कहा कि अगर कोई इनसान कोई मनुष्य इन उपायों का सही तरीखे से इस्तमाल करता है उनका पालन करता है तो वो किसी भी कर्म के लिए अपने आपको योग्य बना सकता है और एक बार अगर वो योग्य बन जाता है तो उसी की बाती उसका कर्म उसे अपने आप ढूंड लेता है रादे शाम को कुछ फलों के बदले जीवन भर का ग्यान मिल चुका था उसे सपश्टता मिल चुकी थी उसके सारे मन के सवाल खत्म हो चुके थे उसने सन्याशी को प्रणाम किया और वहां से अपने घर के लिए निकल प पड़ता है तो दोस्तों कैसी लगी एक कहानी आपको कमेंट शेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को जरूर प्रेस कर देना तो मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए अपना खयाल रखें